हेलो फ्रेंड, ये जो पप्पी आप देख रहे हैं ये हमने अभी 2 अगस्त 2020 को रेस्क्यू किया था। इसको इसके मालिक ने सड़क पर छोड़ दिया था, सिर्फ इस कारण कि इसको Ticks हो गई थी। इसको काफ़ी चिंचड़ थी और इसके जो आप पीठ पे देख भी रहे होंगे थोड़े धब्बे धब्बे हैं, वहाँ से सारे बाल उड़ गए थे, वहाँ पे Ticks काफ़ी ज़्यादा थी, तो इसके मालिक ने सिर्फ उसको इस वजह से छोड़ दिया था। जब हमने इसको रेस्क्यू किया, बेचारा बहुत ही मासूम सा था, बेचारा मतलब बहुत ही दुबला पतला था, खैर अभी भी है, बहुत ही कमज़ोर सा डॉगी था, अभी भी दुबला पतला है। तो अभी फ्रेंड आप देख सकते हैं किस तरह की दुनिया में लोग होते हैं। पहले तो इस डॉगी को उन्होंने पाल लिया और फिर जो है जब इसको Ticks वगैरह हो गई है, बाल इसके उड़ने शुरू हो गए, तो इसको जो है उन्होंने सड़क पे छोड़ दिया मरने के लिए। अब अगर ये कुछ दिन सड़क पे ही रहता तो पहली बात तो जो है इसको खाना भी ना मिलता और इसकी जो Ticks हैं और सारे इसके बाल उड़े हुए थे सारे पे जो है थोड़ा जख्म से हो रखे थे छोटे-छोटे, तो वो भी बढ़ जाते हैं। तो मतलब बात कहने की है कि ये बेचारा तड़प तड़प के मर जाता। तो प्लीज़ ऐसा ना करें और जो आपने इनको एक सौ पीस ना समझें, इनकी भी अपनी एक ज़िंदगी है, ये भी बेचारे सांस लेते हैं, खाते हैं, पीते हैं, इनकी भी फीलिंग होती है। तो जो है जब इनकी तबीयत ख़राब होती है, बीमार होते हैं, तो प्लीज़ इनकी जो है आप केयर करें, इनका इलाज कराएं, इनको भी अपना एक फैमिली मेम्बर ही समझें, जैसे आप अपनी फैमिली का करते हैं तो इनको भी ऐसे ही करें, इनको भी एक सौ पीस ना समझें। अभी जो जब हमने इसको रेस्क्यू किया था तब हमने इसकी वीडियो बनाई थी, तो वीडियो पता नहीं क्यों इसमें मर्ज नहीं हो पा रही, पता नहीं क्या टेक्निकल प्रॉब्लम है, इस वीडियो में वो मर्ज नहीं हो पाई, वरना मैं आपको जो है इसकी शुरू की वीडियो दिखाता। खैर अब इसको एक भैया हैं हमारे, उन्होंने अडोप्ट कर लिया है, अभी उन्हीं के पास है, तो अब वो उसकी देखभाल कर रहे हैं, वो इसको अब पालेंगे। तो फ्रेंड जब आज हम इसका Ticks निकाल रहे थे तो हम सड़क पे ही बैठे हुए थे, आपको वीडियो में दिखाई भी दे रहा होगा। तो वहाँ को जो गुजर रहे थे लोग वो सब बोल रहे थे कि, कि तुमने क्या बवाल पकड़ रखा है, पहले भी हमने Ticks निकाली हैं, बड़ी बड़ी Ticks तो हमने इसकी पहले ही निकाल दी थी, अभी छोटी छोटी Ticks हैं इनको निकाल रहे हैं क्योंकि इसको भी तकलीफ़ सी हो रही थी, आप देख भी रहे होंगे थोड़ा परेशान सा हो रहा है, तो इसलिए हमने सारी एक दिन इसमें नहीं निकाली इसको Ticks, बस इसको लोशन लगाया, इसको थोड़ा नहलाया धुलाया। तो जो Ticks थी तो सड़क पे जो चलने वाले थे वो मुझे देखते थे और बोल रहे थे कि क्या तुमने बवाल पाला हुआ है, ये Ticks तुम्हारे ऊपर चढ़ जाएंगी, इसको कहीं छोड़ दो। और जो है एक इंसान तो बोल रहा था कि इनको चिंचड़ को तुम इकट्ठे करके बेचोगे क्या, बताओ कैसी कैसी मानसिकता है। मतलब बात कहने की सब मेरा मजाक बना रहे थे, पर खैर मुझे इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे तो जो करना है सो करना ही है। वो अपना काम कर रहे हैं उल्टा सीधा बोलने का, और जो है हम अपना अलग काम कर रहे हैं।
क्योंकि ये सब तो मैं बचपन से ही करता हूँ, मुझे तो बचपन से ही एनिमल लवर रहा हूँ मैं, मुझे बचपन से ये सब इसका शौक़ रहा है। ये वीडियो तो मैंने अभी बनानी शुरू करी है, मुझे वीडियो बनाने का भी कोई शौक़ नहीं था, क्योंकि मुझे तो बस ये था कि बस मेरी वजह से जो अगर कोई डॉग है या कोई और बेजुबान है वो ठीक हो जाए, बस मेरे लिए तो इतना ही काफ़ी था। ये तो मेरा जो है एक फ्रेंड ने यूट्यूब पे चैनल बना दिया, वरना मुझे जो है मैंने पहले भी बना सकता था, क्योंकि ये तो मैं बचपन से ही करता हूँ ये सब। तो मैं कोई इंटरेस्ट नहीं था, क्योंकि मुझे इनसे एक तरह का व्यापार नहीं करना है, मतलब बिजनेस नहीं करना है, क्योंकि ये तो क्योंकि इनकी तकलीफ़ जो है, दुख है, उसका मुझे एक तरीके से मतलब व्यापार नहीं करना है, बिजनेस नहीं करना है कि लोगों को दिखाएं हम यूट्यूब पे व्यू आएँ और फिर उनसे मतलब हमें हमारी अर्निंग हो। तो फ्रेंड ये मेरा मकसद नहीं था, पर फिर उसने मुझे समझाया कि आप जो है अगर यूट्यूब पे चैनल बनाओगे आपसे और लोग मोटिवेट होंगे और आप औरों को अपनी जो है बता सकते हो कुछ। और वैसे हुआ भी ऐसा ही, मेरी कई वीडियो हैं उनमें बहुत कमेंट आ रही हैं, तो मैंने उन पर अपना व्हाट्सअप नंबर भी डाला है। तो लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि सर हमारी गली में इस तरीके से डॉग है और उसका हम कैसे कर सकते हैं, तो मैंने काफ़ी लोगों को बताया भी है। तो मुझे भी खुशी है कि चलो मेरी वजह से अगर एक दो डॉग और ठीक हो जाते हैं तो अच्छा है, और ये शायद भविष्य में आगे जाके और भी ज़्यादा अच्छा रहेगा। जब धीरे धीरे ये चैनल बढ़ेगा तो सब इसको जो है देखेंगे और हम उनको मतलब और गाइड करेंगे, क्योंकि अभी मुझे भी इतनी नॉलेज नहीं है, जितना धीरे धीरे मेरी भी नॉलेज बढ़ेगी, एक्सपीरियंस जो होगा हम शेयर करते रहेंगे। अभी रेस्क्यू करके जहाँ हम डॉग को लाते हैं वो अभी थोड़ी जगह छोटी है, वहाँ पे डॉगी थोड़े परेशान रहते हैं। तो अभी कुछ समय बाद हम एक फार्म बनाएंगे, तो तब जो है हम एक प्रॉपर तरीके से वीडियो भी डाले करेंगे, उनका ट्रीटमेंट और जो उनकी देखभाल है उनके लिए आप क्या कर सकते हैं, ये सब हम उसमें बताया करेंगे। अभी फार्म की तैयारी चल रही है, तो जब थोड़ा फार्म बन जाएगा तो तब तक आप हमारे साथ जुड़े रहें। प्लीज़ जो बेजुबान होते हैं, एनिमल्स होते हैं, इनका ध्यान रखें, इनको खाना दें, इनको मारे मत। दोस्तों यही ज़िंदगी में सब कुछ है। अगर दोस्तों आप किसी की हेल्प करते हैं बहुत खुशी मिलती है। बस लास्ट में thank you.